दोस्तों आज आप अलग तरह का मशीन देखने जा रहे हो, यानी कि आज एक इस तरह का प्रोडक्ट जो इंडिया में पहली बार आप देखने वाले हो, यानी कि गन्ना और जूस का मशीन दोनों ही एक मशीन से ही निकलेगा। जी दोस्तों, एक अलग तरह का प्रोडक्ट आज आप देखने वाले हो कि जिसमें आप जूस और सोडा दोनों, फ्लेवर वाली सोडा और जूस गन्ने का, और सबसे ज़्यादा बिजनेस चल रहा है इंडिया में अभी और सबसे ज़्यादा इनकम देने वाला बिजनेस है अभी। जैसे कि आप अभी गर्मियाँ शुरू होने वाली है तो आप गन्ने का जूस के लिए भी काफ़ी अच्छा अभी स्कोप चल रहा है मार्केट में। अलग अलग हाइजीनिक का आप गन्ने का जूस का मशीन लगा सकते हो। और दूसरी तरफ soda machine है जो सालों से चल रहा है बिजनेस और जो भी कर रहा है वो सक्सेस ही होता है। यानी कि इस तरह का सोडा का मशीन दोनों ही एक के अंदर बनाया हुआ है, जो फॉरेन सिस्टम thailand cart जैसे कि नाम दिया गया है, इंपोर्टेड मशीन बनाई हुई है thailand cart, जो आप हमारे चैनल पर आज पहली बार देखने वाले हो इंडिया में। तो जिसे कि वीडियो को अंत तक जरूर देखना, आपका फायदे हुआ है बिना स्किप किए हुए। Soda machine. जी दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब की चैनल पे। जी दोस्तों, Soda Punch Soda Machine आपको पता ही है कि बहुत सारी मशीनें हम लोग बनाते हैं और आज हमारे 20,000 से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं, वो भी बहुत ही कम समय में। वो आपका प्यार ही है और हमारी मेहनत है। हम लोगों ने 10,000 से भी ज़्यादा कस्टमरों को मशीन सेल कर चुके हैं इंडिया में अलग अलग जगहों पर। 2006 से हमारी कंपनी अलाइव है मार्केट के अंदर और बहुत सारी मशीनें बेच चुके हैं। 10,000 से भी ज़्यादा हमारा कस्टमर बेस हो चुका है और अलग अलग मशीन मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ, यानी कि non electric machine, sugar cane machine, soda machine, bottling plant, बहुत सारे मशीन आपने pouch filling machine, बहुत तरह के इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाता है Soda Punch Soda Machine, जो आप हमारे चैनल को देख ही सकते हो। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर कर लो और वीडियो को अंत तक जरूर देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कॉमेंट ज़रूर करना। जी दोस्तों, पहले मशीन वर्किंग करने से पहले मैं और एक बार दिखाना चाहूँगा कि कहीं पे भी बिजली का तार नहीं लगाया हुआ है। चारों ओर से आप देख सकते हो कि कहीं पे भी बिजली नहीं लगी हुई है, कहीं पे भी वायर नहीं दिखेगी, आप देख सकते हो कहीं पे भी वायर नहीं लगा हुआ है। पूरा बिजली के बिना अभी मशीन हम लोग ऑपरेट करेंगे।
आइए पहले तो मैं आपको दिखाऊंगा, जैसे कि यहाँ ज़ीरा सोडा भरा हुआ है, जैसे कि ये ज़ीरा का वाल है तो हम लोग ज़ीरा सोडा निकालेंगे। जैसे कि देख सकते हो बहुत ही क्वालिटी वाली सोडा निकलेगी। जैसे कि देख सकते हो झाग को, इसके हिसाब से आपको सोडे का क्वालिटी पता चलेगा। नॉन इलेक्ट्रिक मशीन बनाने में, soda machine बनाने में इंडिया में नंबर 1 कंपनी हम लोग दोस्तों। अलग अलग तरह का नॉन इलेक्ट्रिक मशीन बनाते हैं जो पावर कार्बोनेट के साथ हमारी मशीनों में रहता है। भले ही वो नॉन इलेक्ट्रिक मशीन है, लेकिन वो इलेक्ट्रिक से भी ज़्यादा 100 PSI पे हमारी मशीन आपको वर्क करवा के हम लाइव दिखाएंगे और इतनी स्ट्रॉन्ग सोडा निकाल के दिखाएंगे आपको दोस्तों के सोडा पीने के बाद कस्टमर अपनी ही शॉप या आपके वहाँ मशीन पे ही सोडा पीने आएगा। इस तरह की क्वालिटी वाली है। जैसे कि देख सकते हो क्लियर लेमन हम लोगों ने फीड बनाया हुआ है, जैसे कि अभी ये क्लियर लेमन सोडा है। उसके बाद अभी मैं आपको सबसे मेन प्रोडक्ट जो अपनी प्लेन सोडा रहेगी उसकी क्वालिटी चेक करवाऊंगा। जैसे कि देख सकते हो एकदम बबल्स वाली सोडा रहेगी। जैसे कि देख सकते हो इसके अंदर छोटे छोटे बबल्स, इससे ही आपको आइडिया आ जाएगा दोस्तों। प्लेन सोडा में ही सबसे मेन ज़रूरी है कि आपकी प्लेन सोडा कैसी निकल रही है। ये देखिए दोस्तों, पूरा एकदम स्ट्रॉन्ग सोडा, बबल्स वाली सोडा आएगी इसके अंदर। आपको मैं ज़मीन पे भी डाल के दिखाता हूँ, देखिए ये इस तरह का क्वालिटी हम लोग बना के दिखाएंगे आपको। देखिए लाइव, ये प्लेन सोडा इसके अंदर से इतनी अच्छी क्वालिटी वाली सोडा निकलेगी मशीन के अंदर से। जैसे कि देख सकते हो अलग अलग आप कोई भी फ्लेवर इसके अंदर से निकाल सकते हो। उसके बाद आप ये ज़ीरा मसाला है, यहाँ पे ऑरेंज है, पाइनएप्पल है, कोई भी तरह का अलग अलग दो सोडा निकाल सकते हो और एक प्लेन सोडा के साथ आप कॉम्बिनेशन करके बहुत सारा आप इसके अंदर से बिजनेस कर सकते हो। यानी कि गर्मियाँ दिन में या रात में दोनों टाइम पे ये चलने वाला बिजनेस है। जैसे कि आपने देखा सोडा निकाल के एक मशीन का एक हिस्सा आपने देखा। अभी हम लोग गन्ना डाल के गन्ने का जूस भी मैं आपको दिखाऊंगा कि छोटी सी बैटरी से गन्ने का मशीन कैसे वर्क करेगा और कैसे आप उसमें से बिजनेस करोगे। जैसे कि मशीन यहाँ से आपको चालू करना रहेगा, यहाँ से मशीन राइट घूमेगा और अभी जैसे कि बैटरी कितना है, जैसे कि फुल बैटरी चार्ज किया हुआ है यहाँ पे डिस्प्ले करेगा, बैटरी कम होगा तब भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। यहाँ से राइट साइड रोलर घूमेगा, हैवी 3 रोलर वाला एसएस का मशीन है, इसके अंदर लेफ्ट यानी कि रिटर्न आएगा। इस तरह का शुगर कैन क्वालिटी वाली मशीन है, इसके अंदर नॉन इलेक्ट्रिक लगी हुई है। अभी मैं आपको गन्ना डाल के भी दिखाऊंगा एक बार। ये जैसे कि गन्ना आपको इस तरह का अच्छी क्वालिटी वाला लेना है, यहाँ से गन्ने को डाल देना है। जैसे कि देख सकते हो बहुत ही आसानी से गन्ना जा रहा है। <coughs> ये पूरा गन्ना चला गया है अभी। जैसे कि देखा दोस्तों, बहुत ही आसानी से गन्ना इसके अंदर चला गया है। मैं आपको पूरा समझाने के लिए जैसे कि देख सकते हो पूरा गन्ना मैंने उसके अंदर डाल दिया है। अभी इसके अंदर आप जूस भी निकाल सकते हो। ये देखिए अभी आपको यहाँ से जूस निकालना है, यहाँ पे वाल दिया गया हुआ है जूस का। देखिए जो प्योर हाइजेनिक गन्ने का जूस मशीन है ये, जैसे कि दोस्तों देख सकते हो बहुत ही क्लियर और बहुत ही natural hygienic sugar cane juice आप इसके अंदर से निकाल सकते हो। बहुत ही टेस्टी। और ये जैसे कि देख सकते हो हाइजीन के मामले में इसका जो वेस्टेज गया वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन पहले आप जैसे कि देख सकते हो इस तरह का ग्लास आप 20 रुपये 30 रुपये में आप उसको सेल कर सकते हो। और जैसे कि वेस्टेज कहाँ गया वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। आइए दोस्तों, जैसे मैंने दिखाया था कि वेस्टेज यहाँ आने वाला है आपका। ये देखिए आप जैसे कि देख सकते हो ये वेस्टेज बॉक्स है, यहाँ पे आपका वेस्टेज आएगा, यानी कि मक्खी वगैरह कुछ नहीं होने वाला, प्योर हाइजेनिक आपका प्रोडक्ट बनेगा। फिर से एक बार मैं आपको गन्ना डाल के जूस निकाल के दिखाऊंगा दोस्तों। जैसे कि देख सकते हो अभी हम लोग वापस गन्ना डालेंगे इसके अंदर, गन्ना डाल के दिखाऊंगा। ये जैसे कि देख सकते हो यहाँ से गन्ने को डालना होता है, बहुत ही आसानी से गन्ना चला जाएगा और पीस रहा है। जैसे कि देख सकते हो आप ये गन्ना अंदर चला गया। अभी आपको फिर से वो वापस नेचुरल जूस आ जाएगा। यहाँ पे उसका फिल्टर दिया गया हुआ है, जैसे कि देख सकते हो वापस इसके अंदर जूस आने लगा है। तो यानी कि देख सकते हो बैटरी के ऊपर चल रहा है पूरा गन्ने का जूस का मशीन। तो इस तरह की क्वालिटी वाली मशीन आप खरीद सकते हो। दो तरह का इसके अंदर आप बिजनेस कर सकते हो। soda machine के अंदर कोई भी तरह का पावर नहीं लग रहा है, इन्वर्टर बैटरी कुछ भी नहीं लग रहा है। इसके अंदर छोटी सी सिर्फ दो बैटरी लगने वाली है दोस्तों। और इस तरह का क्वालिटी वाला आप बिजनेस कर सकते हो अलग अपने शहरों में। ये अलग तरह का बिजनेस आपके लिए रहेगा। इस तरह की ड्रिंक, दो तरह की ड्रिंक आप इसके अंदर बना सकते हो दोस्तों। दो तरह का आप इसके अंदर अलग अलग बिजनेस भी कर सकते हो। जी दोस्तों, आपने पूरा मशीन मैंने आपको वर्क करने के पूरा मशीन मैंने आपको दिखाया हुआ है। मशीन में जैसे कि मशीन किस तरह का है, मशीन में साइज़ क्या रहने वाली है, मशीन कौन सी क्वालिटी का है, क्या क्या इसके अंदर आप प्रोडक्ट बना सकते हो, कौन कौन सा इसके अंदर बिजनेस करते हो। मैंने कोशिश की हुई आपको समझाने की, या फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा कोई भी चीज़ तो आप हमारी सेल्स टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या तो हमारे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया वहाँ पर आप हमारा कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जी दोस्तों, इस तरह की मशीन खरीद के आप इस तरह का दो बिजनेस कर सकते हो, गन्ने का जूस का भी और सोडे का भी, वो भी बिजली के मगजमारी के बिना दोस्तों। जी दोस्तों, thailand cart का आज आपने पूरा वीडियो देखा हुआ है। अगर इसमें कोई भी आपको क्वेरी है या कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, मैं आपको कमेंट्स का 100% रिप्लाई भी करूंगा। Thank you for watching video guys, thank you so much.